ईवीएम, मेरे ध्यान में एक शब्द आया, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ईवीएम का मतलब क्या है। इसको ऐसे कर लेते हैं, ऐसे मानते हैं एक्स्ट्रा voting machine. ईवीएम का मतलब एक्स्ट्रा voting machine, यानी कि जितनी वोट हमें मिल रही है वो तो मिल ही रही है, इसके अलावा मशीन का सहारा लेकर हम कितनी एक्स्ट्रा वोट अपने खाते में डाल सकते हैं। और ये बीजेपी का यही काम है। बीजेपी ईवीएम क्यों नहीं हटाना चाहती, जब कितनी ही पार्टियाँ, लगभग सारी पार्टियाँ इसका विरोध कर रही हैं, लगातार कह रही हैं कि ईवीएम में गड़बड़ी है, तो ऐसी क्या बात है बीजेपी और माननीय मोदी जी और मोदी जी की भाजपा की ये पूरी सरकार ईवीएम से चुपकी हुई है। यहां तक कि अब वीवीपैट उसमें लागू किया गया है, सुप्रीम कोर्ट के इतने प्रेशर के बाद ये लागू किया गया है, तो क्यों ये ईवीएम को खत्म नहीं कर देना चाहती? तो मैं तो यही मानता हूँ कि एक्स्ट्रा voting machine है और ये एक्स्ट्रा वोट किसी भी हालत में बीजेपी को अगर बैलेट पेपर से इलेक्शन कराया जाए तो मिल नहीं सकती। दुनिया के बड़े-बड़े देश हैं, केवल हम ही नहीं हैं, विकसित देश हैं, चाहे वो यूरोप के हों, चाहे अमेरिका के हों, चाहे ऑस्ट्रेलिया, आ, कितने ही इस तरह के देश हैं, अफ्रीका के देश हों, वहाँ भी जो आज की तारीख में वोटिंग होती है वो वोट बैलेट पेपर के माध्यम से होती है। अगर जनता का विश्वास यह है, पॉलिटिकल पार्टियों का मानना यह है कि वोटिंग, अ, उससे कराई जाए बैलेट पेपर से, तो सरकार को क्या दिक्कत हो सकती है? क्या आपत्ति है सरकार को? और मैं तो कहूँ सरकार को ही क्यों, इलेक्शन कमीशन को क्या दिक्कत है? क्या पहले नहीं होती थी हमारे देश में वोट, अ, बैलेट पेपर के माध्यम से? जब एक चीज इतनी संदेह के घेरे में है तो क्या बात है कि इलेक्शन कमीशन और सरकार उसी से छुपके हुए हैं? क्या इलेक्शन कमीशन और सरकार का आपस में कोई गठजोड़ है? क्या वो जानते हैं कि इसके अलावा हम जीत नहीं सकते? क्या वो जानते हैं कि भाजपा जानती है, मोदी जी जानते हैं और amit shaha जानते हैं इस बात को कि ईवीएम जब तक है, ईवीएम के माध्यम से जब तक इलेक्शन हो रहा है, चुनाव हो रहा है, हम तभी तक जीत पाएँगे। अगर ईवीएम नहीं तो हमारी हार निश्चित है। वैसे भी हार इस बार 2019 का जो चुनाव होगा उसमें इनकी निश्चित है। और सरकार अगर और भी कुछ नहीं, जरा सा भी उसमें अगर नैतिक साहस बचा है, नैतिकता बची है, तो बेहतर यह होगा कि ईवीएम के माध्यम से इस बार चुनाव न करा के बैलेट पेपर के माध्यम से चुनाव कराए, तो दूध का दूध पानी का पानी सब साफ हो जाएगा। अगर तुम्हारे विकास के नारे पर लोग तुम्हें वोट दे रहे हैं, अगर तुम्हें लोग पसंद कर रहे हैं, और जिस तरह तुम जो तुम्हारा गोदी मीडिया है, तुम्हारा बिकाऊ मीडिया है, तुम्हारे दबाव में काम करने वाला मीडिया है, उसके माध्यम से तुम लगातार ये सर्वे दिखा रहे हो और सर्वे में दिखा रहे हो कि मोदी जी का जादू आज भी बरकरार है और आज भी अगर इलेक्शन हो जाए तो 300 से ज्यादा सीटें मोदी जी जीतेंगे। तो क्या डर, डर किस बात का है? तो फिर कराओ ना उससे। नो, जो आपने जो इसे बैलेट पेपर से कराने में क्या दिक्कत हो रही है आपको?
पर तुम्हें मालूम है, सरकार को मालूम है और इलेक्शन कमीशन को मालूम है, और बड़े दुर्भाग्य से कि जो इलेक्शन कमीशन जो शुरू में जिस तरह से काम करता था और टीएन शेषन साहब ने आके जो इलेक्शन कमीशन की एक छवि बनाई, एक निष्पक्ष और एक सशक्त इलेक्शन कमीशन की चुनाव आयोग की छवि बनाई, और उसके बाद से लोगों का भरोसा चुनाव आयोग में बढ़ा और इलेक्शन हमने भी देखे कि निष्पक्ष होने लगे। वो चुनाव आयोग क्या आज की तारीख में सरकार का एक तरह का बिल्कुल अभिन्न अंग बन गया है? माननीय मोदी जी का भाजपा का एक अभिन्न अंग बन गया है कि जैसा वो कहेंगे वैसा ही करेंगे। अगर ये सब कुछ है तो ये बहुत ज्यादा दिन तक चलने वाला नहीं है। और सरकार को अगर अपने आप पर विश्वास है तो इसको छोड़ के बैलेट पेपर से कराए। यह डरती है सरकार की, जैसा अभी नगर पालिका चुनावों में हुआ, निकाय के चुनावों में उत्तर प्रदेश में हुआ, तो जहां जहां सोलह जो महानगर पालिकाएं हैं, जो नगर निगम है, उनमें उन्होंने ईवीएम से कराया, वहां उन्हें सोलह में से चौदह मिली। और जहां उसके अलावा जो नगर पालिका हैं, जो न्याय नगर पंचायतें हैं, उनमें बैलेट पेपर से कराया तो वहां बिल्कुल सफाया हो गया। क्या इस बात का डर है? उन्हें हकीकत का पता लग गया कि भाई हम केवल ईवीएम से ही जीत सकते हैं और बैलेट पेपर से नहीं जीत सकते। तो मेरा सिर्फ इतना ही कहना है कि अगर सरकार और चुनाव आयोग ईवीएम के माध्यम से ही चुनाव कराने पर अड़ा रहेगा तो यह दिन दूर नहीं है जब सड़कों पर लड़ाई होगी और चुनाव आयोग को और सरकार को यह फैसला बदलना पड़ेगा और बैलेट पेपर से चुनाव कराना पड़ेगा। बेहतर यह है कि देश में इतना उबाल आए, देश में इस कदर उसका आंदोलन खड़ा हो, विरोध हो, बेहतर उससे पहले अगर सरकार और चुनाव आयोग खुद समझ जाएं और ये आने वाले जो इलेक्शन हैं कहीं पर भी हैं, चाहे राज्य, राज्य में हैं, चाहे लोकसभा के 2019 में होने वाले चुनाव हैं, उनको बैलेट पेपर के माध्यम से कराए। ये देश हित में होगा, जनहित में होगा। मेरा सिर्फ इतना से ही कहना है, मेरी इतनी ही सलाह है, समय रहते सरकार चेत जाए तो उसके लिए अच्छा।